अपने पती को धोके से दूद में कुछ मिला कर पिला दिया और वहीं सुभा जब उस शक्स की आँख खुली तो उसकी जिन्दगी उजड़ चुकी थी चलिए आपको बता देते हैंगा इसे पूरा मामला पर इसे पहले अगर आपने हमाय चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दे सब्सक्राइब कर दीजे ये घटना यवना नगर के बाड़ी माजरा की है और ऐसा बताया जा रहा है कि बाइस दिन पहले अक्षर नाम एक शक्स की शादी करनाल के डमोली गाउं की रहने वाली महिला के साथ हुई रववार की रात उसकी पत्नी दूद लेकर कमरे में आई पेडित युवक ने बताया है कि उसकी पत्नी ने दूद में देसी घी मिला दिया अक्षर ने दूद पी लिया और उसने अपनी पत्नी से भी दूद पीने को कहा लेकिन उसने दूद पीने से इंकार कर दिया इसके बाद लाइट ओफ हो गई अक्षर की सुभा जब नेन खुली तो उसकी पूरी दुनिया उजड चुकी थी अक्षर ने बताया है कि उटते ही उसे चक्कर आ गए और वो नीचे गिरा फिर थोड़ी देर बाद उसे होश आया और इसके बाद उसने घरवालों को आवाज लगाई सब वहीं जमा हो गए लेकिन उसकी पत्नी गायब थी आनन्फारन में अक्षर को होस्पिटर में भरती कराया अक्षर ने बताया है कि उसकी पत्नी ने दूद में कुछ मिला कर उसे पिला दिया था जिससे वे बेहोश हो गया था अक्षर ने यहां तक कहा कि पत्नी ने पैसे जीवर और उसकी कपड़े तक लूट लिए इतना ही नहीं जो कपड़े उसने पहन लखेते पत्नी उसे भी लूट कर ले गई फिलाल पुलिस में केस दर्च कर लिया है और आरोपी पत्नी की तलाश शुरू कर दी है गाइस वीडियो को लाइक करी शेयर करी कमेंड करी और हमाय चानल को सब्सक्राइब करना ना पुलिए